संविधानवाद, अंग्रेजी में जिसको कहते हैं हम constitutionalism. constitutionalism या संविधानवाद में गौर करें शब्द पर, तो शब्द में यह जो प्रत्यय है वाद, और अंग्रेजी में है यह इज्म, इसका अर्थ होता है विचार, आइडिया या थॉट। तो जहां जहां वाद लिखा गया होगा उसका अर्थ ही होता है कोई ना कोई विचार है वह। जैसे सुना होगा उदारवाद, समाजवाद, प्रकार्यवाद, संरचनावाद। जहां जहां वाद शब्द प्रत्यय के रूप में किसी शब्द से जोड़ा गया है उसका तात्पर्य है विचार। तो संविधानवाद का अर्थ, जो शाब्दिक अर्थ है, वह संविधान से जुड़ने वाला कोई विचार है, ऐसा हम मान सकते हैं। अब संविधान से जुड़ने वाला विचार क्या होगा, तो उसके लिए हमें संविधान की परिभाषा पर एक बार फिर से गौर करने की जरूरत होगी, खास तौर से उस परिभाषा पर जो डायनेमिक है, जो डायनेमिक है उसकी परिभाषा। जैसे अगर हम संविधान को परिभाषित कर रहे हैं शक्ति संतुलक के रूप में, किनकी शक्तियों के बीच संतुलन, हमने पहले भी पढ़ रखा है इसको कि राज्य के प्राधिकार और नागरिकों के अधिकार, अधिकारों के बीच संतुलन है। इसके लिए संविधान दोनों के प्रयोग की सीमा तय करता है। हमने उदाहरण लिया था बहुत साधारण तरीके से अनुच्छेद 14 का, जिसमें यह लिखा गया है कि राज्य किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष समानता और विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। तो यहां राज्य की शक्ति के प्रयोग को सीमित किया गया है कि राज्य ऐसा कार्य नहीं कर सकता।
यह जो सीमांकन है या जो परिसीमन है, लिमिटेशन है, जो सीमा तय की गई है, वह राज्य की शक्ति के या राज्य के प्राधिकार के दुरुपयोग से बचाती है। अन्यथा जब प्राधिकार का दुरुपयोग होने लग जाएगा तो बहुत स्वाभाविक है कि हमारे अधिकार सीमित हो जाएंगे, और अगर हमारे अधिकार सीमित हो गए तो लोकतांत्रिक मूल्यों का ह्रास हो जाएगा या क्षरण हो जाएगा। तो राज्य के प्राधिकार की सीमा तय करना संविधान का एक कर्तव्य है या सबसे महत्वपूर्ण कर्तव्य है, ताकि लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा की जा सके और जो हमारी प्रणाली है, शासन की प्रणाली है, जो राज व्यवस्था है, वह सुचारू रूप से काम करती रहे। इसलिए एक ऐसा विचार जो संविधान को यह शक्ति देता है कि वह राज्य के राज्य के प्राधिकार की सीमा तय करे और राज, नागरिकों के अधिकारों के प्रयोग की सीमा भी तय करे, उस विचार को संविधान से जोड़ने वाले उस विचार को हम संविधानवाद कह सकते हैं। साधारण शब्दों में इसको समझना है पहले, फिर उसके बाद इसकी जो विषय विशिष्ट परिभाषा है उस पर हम लोग बात करेंगे। फिर से कहूं अगर कि संविधान से जुड़ने वाला वह विचार जो एक तरफ राज्य के प्राधिकार को सीमित करता है ताकि वह उसका दुरुपयोग नहीं कर सके, और दूसरी तरफ वो नागरिकों के अधिकारों के प्रयोग को भी सीमित करता है जिससे नागरिक भी अपने अधिकारों का दुरुपयोग नहीं कर सके। स्वाभाविक है कि खतरा राज्य के प्राधिकार के दुरुपयोग की का अधिक है, क्योंकि उसके पास कानूनी शक्ति है। हम तो अधिकारों से अपनी मांग कर सकते हैं, लेकिन राज्य के पास चूंकि कानूनी शक्ति है इसलिए उसके दुरुपयोग की आशंका तुलनात्मक रूप से अधिक है। इसलिए हालांकि यह राज्य और नागरिक दोनों की शक्तियों का परिसीमन करता है, लेकिन राज्य की शक्तियों को सीमित करना अपेक्षाकृत अधिक महत्वपूर्ण है और ऐसे विचार को ही हम संविधानवाद की संज्ञा दे सकते हैं। तो उसी सिलसिले में अगर हम फिर से इस स्लाइड पर गौर करें कि भारत का जो संविधान है वह संविधानवाद के सिद्धांत पर आधारित है, जिसका अर्थ क्या होगा कि सरकार सीमित होनी चाहिए। सरकार के सीमित होने का अर्थ यह नहीं कि सरकार को काम करने से रोक दिया। सरकार के सीमित होने का अर्थ यह है कि उसके प्राधिकार का दुरुपयोग रोका जाए।
दूसरा, राज्य की स्वेच्छाचारिता पर नियंत्रण लगाता है यह। राज्य अपनी इच्छा से हर कार्य करे यह नहीं होने देगा वह। इसके बाद वही बात है, फिर राज्य के प्राधिकार का परिसीमन है, limitation on the authority of the state, limited government, इसको अंग्रेजी में कहते हैं लिमिटेड गवर्नमेंट। और जॉन लॉक के राजनीतिक उदारवाद के विचार से प्रेरित है यह। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक मानते हैं। लिबरलिज्म, लिबरलिज्म का मतलब होता है प्राकृतिक रूप से जो मुझे स्वतंत्रता मिली है वह। अब प्रकृति ने मुझे स्वतंत्रता दी है तो प्रकृति ही उसको ले सकती है, कोई और नहीं ले सकता। इसलिए राज्य हो या कोई भी हो, अगर वह हमारी स्वतंत्रता के साथ कोई भी ऐसा व्यवहार करता है जिससे हमारी स्वतंत्रता बाधित होती हो, तो उस राज्य या उस व्यक्ति या उस संस्था की शक्ति के प्रयोग को रोका जाना चाहिए। फिर से कि यदि हम उदारवादी हैं, यदि उदारवाद का प्रचलन है, तो उदारवाद जो राजनीतिक उदारवाद है उसका अर्थ है कि स्वतंत्रता उसमें सबसे महत्वपूर्ण है और स्वतंत्रता प्राकृतिक अधिकार है। इसलिए यदि प्रकृति से किसी व्यक्ति को स्वतंत्रता मिल रही है तो उस स्वतंत्रता को रोकने या छीनने का अधिकार केवल और केवल प्रकृति का है, कोई अन्य संस्था यह कार्य नहीं कर सकती। तो राज्य भी हमारी स्वतंत्रता को नहीं छीन सकता। लेकिन यदि राज्य अपने प्राधिकार का, अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करने लग जाए तो हमारी स्वतंत्रता के छिन जाने का, उसके बाधित हो जाने का खतरा उत्पन्न हो जाता है। इसलिए उस राज्य की उन शक्तियों पर को सीमित करना अनिवार्य है और यही विचार संविधानवाद है। इसलिए हमने कहा कि यह सीमित सरकार की अवधारणा है, उदारवादी सिद्धांत से प्रेरित है, क्योंकि हम स्वतंत्रता की रक्षा करते हैं। तो संविधानवाद पर आधारित है भारत का संविधान, अर्थात यहां सरकार की शक्तियां सीमित हैं और उसकी सीमा तय करने का जो उद्देश्य है वह नागरिकों के अधिकारों, जिसमें विशेषकर स्वतंत्रता है, का संरक्षण करना है। तो संविधानवाद एक ऐसी अवधारणा है जो सरकार को सीमित करती है, उसकी स्वेच्छाचारिता पर रोक लगाती है, उसके प्राधिकार का परिसीमन करती है, और चूंकि यह उदारवाद के सिद्धांत से प्रेरित है, अतः ऐसी सीमा लगाकर वह नागरिकों के अधिकारों, विशेषकर उसकी, उनकी स्वतंत्रताओं के संरक्षण के का कार्य भी करती है। यह संविधानवाद का मूल तत्व है। अब है कि संविधानवाद के कुछ मौलिक तत्व हैं, बुनियादी सिद्धांत हैं उसके, इसको हम तत्व भी कह सकते हैं, elements of constitutionalism, elements of constitutionalism. तो चार स्तंभ हमें दिखाई दे रहे हैं। एक है कि विधिक सिद्धांत के रूप में सरकार की शक्तियों का सीमांकन, विधि का एक सिद्धांत है यह। संविधानवाद जो है वह विधि शास्त्र के तहत पढ़ा जाने वाला एक सिद्धांत भी है। राजनीतिक सिद्धांत तो है ही, पॉलिटिकल प्रिंसिपल तो है ही, विधि का एक सिद्धांत भी है। और विधि के सिद्धांत के तौर पर अगर इसका महत्व देखा जाए तो बात फिर वही आती है घूम फिरकर कि सरकार की शक्तियों की सीमा का कानून के जरिए यह निर्धारण करता है। दूसरा, नियंत्रण एवं समन्वय का समर्थन करता है यह, check and balance, check and balance का समर्थन करता है। जैसे एक उदाहरण दे रहा हूं कि मान लें संसद ने कोई कानून बनाया तो संविधान में यह उल्लेख है, आगे हम लोग पढ़ेंगे भी इसको, कि संविधान में यह उल्लेख है कि संसद जब कानून बना रही हो तो उसमें न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं हो सकता। तो कानून बनाने तक की जो प्रक्रिया होगी मतलब विधेयक संसद में लाना है, चर्चा करनी है, उस पर मतदान करके उसको पारित करना है और राष्ट्रपति का हस्ताक्षर होगा उस पर, तब वह विधेयक से अधिनियम या कानून बनेगा। तो कानून बनाने तक के कार्य में संसद की गतिविधियों में या कार्यवाहियों में न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं होगा। लेकिन अब अब इससे खतरा क्या है कि क्या ऐसा मान लिया जाए कि संसद जैसा कानून बनाना चाहती है वैसा बना दे और हमारे अधिकार सीमित कर दे? ऐसा नहीं कर सकती संसद। क्यों? क्योंकि कानून को हम न्यायालय में चुनौती दे सकते हैं, यह हमारे अधिकारों से असंगत है। तो संविधान में ही यह प्रावधान किया कर दिया गया कि राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा जो अधिकारों को छीनती हो या उनका अल्पीकरण करती हो। अनुच्छेद तेरह दो में यह लिखा है, अनुच्छेद तेरह दो में यह लिखा है कि राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा जो अधिकारों को छीनती हो या उनका अल्पीकरण करती हो। इसका अर्थ यह हुआ कि संसद को कानून बनाने के लिए तो सर्वोच्च शक्ति हमने दे रखी है, लेकिन उस पर नियंत्रण लगाया है ताकि संसद अपनी स्वेच्छा से ऐसा कोई कानून नहीं बना दे जो हमारे अधिकारों को छीनता हो। तो न्यायालय का एक नियंत्रण उस पर बना हुआ है। दूसरी तरफ यदि कोई न्यायाधीश असमर्थ असमर्थ हो गया है या उसके विरुद्ध कोई कदाचार सिद्ध हो गया है तो संसद उसे पद से हटा सकती है। यह जो एक दूसरे पर नियंत्रण रखने की प्रक्रिया है उसका उद्देश्य है कि ऐसी सभी संस्थाएँ मिलकर इस रूप में कार्य करें कि जो संविधान ने लक्ष्य रखा है उस लक्ष्य की प्राप्ति हो जाए, जिसको मॉन्टेस्क्यू नामक विचारक ने कहा चेक एंड बैलेंस, जब उन्होंने शक्ति पृथकीकरण का सिद्धांत दिया था कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच शक्तियों का पृथकीकरण होना चाहिए, शक्तियाँ सबकी अलग-अलग होनी चाहिए ताकि एक दूसरे के कार्यों में कोई हस्तक्षेप नहीं हो। लेकिन हस्तक्षेप रोकना केवल उद्देश्य नहीं है, हमें हमारा उद्देश्य यह भी है कि तीनों के कार्य इतने समन्वित हों कि वो तीनों मिलकर संविधान के लक्ष्य की प्राप्ति कर सके। इसलिए चेक एंड बैलेंस या नियंत्रण और समन्वय की प्रणाली स्थापित की गई भारत में भी और अन्य जगहों पर भी।
तो संविधानवाद न केवल सरकार की शक्तियों को सीमित करता है, बल्कि यह एक प्रकार के नियंत्रण और समन्वय की जो प्रणाली काम कर रही है उसको समर्थन भी देता है। तीसरा है कि निर्णयन के लिए शक्तियों का हस्तांतरण करने में विश्वास करता है। यह एक व्यक्ति या एक संस्था के पास शक्तियां संकेंद्रित नहीं हैं, उनका हस्तांतरण है, अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग संस्थाएं निर्णय लेती हैं। मंत्रिपरिषद किसी खास कार्य के लिए उत्तरदायी है, राष्ट्रपति किसी खास कार्य के लिए उत्तरदायी है, निर्वाचन आयोग अपने हिसाब से निर्णय लेगा, नियंत्रक महालेखा परीक्षक अपने तरीके से निर्णय लेगा, न्यायालय अपने तरीके से निर्णय लेगा, वित्त आयोग, ऐसे बहुत सारी संस्थाएं जो संविधान में भी हैं और कानूनों के जरिए भी जो बनाई गई हैं, उनको अलग-अलग संस्थाओं को निर्णय लेने के लिए अलग-अलग तरह की शक्तियां प्राप्त हैं, ताकि किसी एक संस्था के पास शक्तियां संकेंद्रित नहीं हो। और विधियों के निर्वचन के लिए न्यायालय की शक्ति, अभी जो हम लोग बात कर रहे थे कि संसद यदि कानून बना देती है और न्यायालय को ऐसा लगता है कि यह कानून संविधान के किसी प्रावधान या नागरिकों के अधिकारों से असंगत है, तो वह कानून के उस भाग को शून्य घोषित कर सकता है, उसकी संवैधानिक वैधता का परीक्षण कर सकता है कि कोई कानून संविधान से कितना संगत है या कितना असंगत है। तो ये चार मौलिक तत्व हैं संविधानवाद के: शक्तियों का परिसीमन, नियंत्रण एवं समन्वय को समर्थन, विधियों के निर्वचन के लिए न्यायपालिका को शक्ति और अलग-अलग संस्थाओं को निर्णय लेने के लिए दी जाने वाली शक्तियां। ये चार उसके मौलिक तत्व हैं। ये हो गया संविधानवाद के सिद्धांत कह लें या उसके मौलिक तत्व कह लें।